अस्सलाम वालेकुम कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं वेज इडली। आइए देख लेते हैं, एक कप मैंने सूजी ले ली है, एक कप दही ले लिया है उसी माप से। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आधा कप और पानी डालेंगे। सूजी और दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बैटर तैयार हो गया है। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। ये देखिए 10 से 15 मिनट हो गई है, सूजी फूल गई है। थोड़ा सा और पानी डालेंगे क्योंकि सूजी अभी बैटर हमारा गाढ़ा है। आधा कप पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डाल देंगे एक चम्मच, या अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। दो हरी मिर्च ले ली है मैंने, उसे बारीक चॉप कर लिया है। गाजर को एक गाजर को बारीक चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है, एक कैप्सिकम ले लिया है। हरा धनिया डाल देंगे एक मुट्ठी। यहाँ आपके पास कॉर्न हो तो आप कॉर्न भी डाल सकते हैं, जो सब्जियाँ अवेलेबल हो आप अपने हिसाब से डालिए। ये देखिए बैटर तैयार हो गया है। अब हम जिसमें इडली बनाएंगे उस कटोरियों में हम तेल लगा लेंगे। ये देखिए मैंने एक इनो ले लिया है, इनो को डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनो डालने से पहले आप पानी गर्म करने रख दें स्टीमर में। अब हम इडली का बैटर डालेंगे। और हम स्टीम करने के लिए रख देंगे इसे। ये देखिए पानी कितना गर्म उबल रहा है, ऊपर से स्टीम आ रही है। अब उसे कवर करके पंद्रह मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। ये देखिए इडली तैयार हो गई है दस से पंद्रह मिनट में, आप देख सकते हैं। छुरी साफ निकली है, इसका मतलब कि इडली तैयार हो गई है। ये देखिए इडली तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। हमने ग्रीन चटनी, खोपरे की चटनी के साथ और लहसुन की चटनी के साथ उसे सर्व किया है। ये कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी है, देखिए आप। अंदर से भी मैं दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है। ये इडली आप बच्चों को भी नाश्ते में दे सकते हैं इनके टिफ़िन बॉक्स में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफिज़।